हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स जो ऑब्स गाइनी के Viva टेबल पे आपको पता होना चाहिए और आपसे कुछ रेलेवेंट क्वेश्चन जो उससे पूछे जाएंगे वो मैं डिस्कस करने जा रही हूँ। सबसे पहला ये इंस्ट्रूमेंट है, ये है Sims double bladed anterior vaginal wall retractor. हमने इसे डबल ब्लेडेड इसलिए कहा क्योंकि इसमें दो ब्लेड्स हैं। कभी कभी ये सिंगल ब्लेडेड के भी फॉर्म में अवेलेबल होता है। इसके दोनों सरफेस पे आप देख सकते हो इसमें कंकेविटी है। जो हमारा ये वैजना होता है इसके हम वॉल में ये लगाते हैं और इस वॉल को ऐसे हम रिट्रैक्ट करते हैं। रिट्रैक्ट करने से क्या होगा कि हमें इंटरनल स्ट्रक्चर साथ में वैजनल वॉल्स का प्रॉपर विजुअलाइजेशन मिलेगा। ये बना किस चीज़ का होता है? स्टेनलेस स्टील का बना होता है। और आप इसे स्टरलाइज कैसे करोगे? ऑटोक्लेविंग या बॉइलिंग से करोगे। आपसे अब इसके यूजेस पूछे जा सकते हैं। अगर आप ऑब्स टेबल में हो तो आपके इंस्ट्रूमेंट के ऑब्स यूजेस पूछे जाएंगे और आप गाइनी टेबल का Viva दे रहे हो तो गायनेकोलॉजिकल यूजेस पूछे जाएंगे। तो आपको एक बेसिक चीज़ याद रखना है इस इंस्ट्रूमेंट के बारे में कि ये हमारा प्रॉपर विजुअलाइजेशन ऑफ सर्विक्स और साथ में वजाइना का वॉल देता है। तो अगर आप गाइनी का Viva दे रहे हो तो आप उसमें बोलोगे कि आप कोई भी गायनेकोलॉजिकल प्रोसीजर, जैसे आप डायलिटेशन एंड क्यूरेटाज करना चाह रहे हो या फिर कॉपर टी इंसर्शन करना चाह रहे हो या कोई और आईयूसीडी इंसर्शन करना चाह रहे हो या आप वैजिनल वॉल्स को इंस्पेक्ट करना चाह रहे हो फॉर वेरियस सिस्ट्स या फिर आप सर्विक्स को इंस्पेक्ट करना चाह रहे हो ये देखने के लिए कि सर्विक्स स्मूथ है, हेल्दी है या फिर कोई सर्वाइकल डिस्चार्ज है या नहीं है या फिर कोई सर्वाइकल ग्रोथ या पॉलिप है, तो उस केस में आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद इस इंस्ट्रूमेंट के आपके ऑब्स्टेट्रिक यूज़ पूछे जाएंगे। तो आप सर्विक्स को कब इंस्पेक्ट करना चाहोगे ऑब्स के केस में? जब आप देखना चाहोगे कि वहाँ से डिस्चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है। कभी कभी प्रीमेच्योर रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन के केसेस में पेशेंट हमारे पास लीकिंग पर वजाइनम लेके आती है, तो उस केस में आपको देखना होगा कि पेशेंट को कफ के साथ या स्ट्रेन करने के साथ लाइकर निकल रहा है या नहीं निकल रहा है, there is leakage of fluid और नॉट, तो उस केस में आप यूज़ कर सकते हो। साथ में अबॉर्शन के केसेस में आप इसको डायलिटेशन एंड क्यूरेटाज या चेक क्यूरेटाज के लिए यूज़ करोगे। इतने क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। दूसरा एक हमारे पास इंस्ट्रूमेंट होता है कस्को स्पेकुलम, जो अभी मेरे पास है नहीं। <clears throat> कस्को स्पेकुलम जो होता है उसका भी यूज़ ऑलमोस्ट सेम है जो ये सिम्स डबल ब्लेडेड स्पेकुलम का है, but there are certain advantages of Cusco speculum and Sims speculum that allows us to use these instruments in a specific situation only. जैसे आप इस इंस्ट्रूमेंट को देख रहे हो तो इस इंस्ट्रूमेंट को होल्ड करने के लिए आपके पास एक असिस्टेंट होना चाहिए। You need a proper assistant for holding these instrument so that you can perform the procedures with your other hand. But Cusco speculum जो है वो डबल ब्लेडेड स्पेकुलम होता है।
ये, ये हमारा कस्को स्पेकुलम का एक मैं मिमिकिंग इमेज आपको शो करने जा रही हूँ। ऐसा कस्को स्पेकुलम होता है, उसके इस एंड पे एक स्क्रू होता है और नीचे दो ब्लेड्स होते हैं। तो आप जब स्क्रू को टाइट करोगे या स्क्रू को लूजन करोगे तो आप पेशेंट के वैजिना के विड्थ के हिसाब से आप उसके ब्लेड्स को एडजस्ट कर सकते हो। वो सेल्फ रिटेनिंग होता है, उसके लिए आपको किसी असिस्टेंट की ज़रूरत नहीं होती है। दूसरा डिफरेंस क्या है कि जब आप सिम स्पेकुलम यूज़ कर रहे हो तो आप एक बार में या तो पोस्टीरियर वैजिनल वॉल रिट्रैक्ट कर सकते हो या फिर एंटीरियर वैजिनल वॉल रिट्रैक्ट कर सकते हो। बट जो हमारा डबल ब्लेडेड कस्को स्पेकुलम होता है उसमें दोनों ब्लेड्स को आप एक साथ रिट्रैक्ट आउट कर सकते हो। दूसरा, जब भी आपको कोई प्रोसीड्योर परफॉर्म करना है तो जब आप कस्को स्पेकुलम लगाओगे तो आपके पास अवेलेबल स्पेस बहुत कम हो जाएगा, तो उस केसेस में ये सिम्स डबल ब्लेडेड स्पेकुलम बहुत यूजफुल होता है। Now moving on to the next instrument, ये है हमारे पास रैम्पलीज स्पॉन्ज होल्डिंग फोर्सेप्स। जब भी आप किसी इंस्ट्रूमेंट के बारे में इंट्रोड्यूस करते हो अपने एग्जामिनर को तो सबसे पहले आपको बोलना है कि this is a stainless steel instrument और फिर उसके बाद इंस्ट्रूमेंट के पार्ट्स बताने होते हैं। जैसे इसके पास एक एंटीरियर एंड है, इसके ब्लेड्स हैं, इसके पास एक जॉइंट है, इसके दो शाफ्ट्स हैं, बीच में एक लॉक है और इधर फिंगर हुक्स है। तो इतने पार्ट होते हैं किसी भी लॉन्ग इंस्ट्रूमेंट के। तो आपको इतने पार्ट्स बताने हैं। दूसरा, उसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताना है। जैसे रैम्पली स्पॉन्ज होल्डिंग फोर्सेप्स है, जब आप इसके एंटीरियर एंड को देखोगे तो एंटीरियर एंड <coughs> जो है वो राउंडेड है। दूसरा क्या है, बीच में एम्प्टी स्पेस है, ठीक है, और इसके इनर सरफेस पे सेरेशंस है। आप देख सकते हो इसके दोनों इनर सरफेस पे ट्रांसवर्स सेरेशंस है। तो सेरेशंस का क्या एडवांटेज होता है? Serrations will prevent the slippage of structure from this instrument. जब भी आप किसी स्ट्रक्चर को इस इंस्ट्रूमेंट से ग्रास्प करते हो तो वो हमारा स्लिपेज प्रिवेंट करेगा, ठीक है। तो what can be the uses of this sponge holder? सबसे पहले तो आप बोलोगे कि कोई भी सर्जिकल प्रोसीजर स्टार्ट करने से पहले आप उस लोकल एरिया को पेंट करते हो, उसके बाद फिर ड्रेप करते हो। तो पेंटिंग हम बीटाडीन और सैवलॉन से करते हैं। तो उस केस में कॉटन स्वैब को होल्ड करके एरिया और पार्ट प्रिपरेशन हम इस इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से कर सकते हैं। दूसरा, आपसे फिर पूछा जाएगा कि आप Obstetrics में इसको कहाँ यूज़ करोगे और गायनाक में कहाँ यूज़ करोगे। तो Obstetrics में आप बोलोगे कि आप सॉफ्ट सर्वाइकल लिप, मतलब प्रेग्नेंट यूट्रस के सॉफ्ट सर्वाइकल लिप को होल्ड करने के लिए ये इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर सकते हो, या फिर कभी-कभी सिजेरियन के समय आप यूट्राइन मार्जिन्स को होल्ड करने के लिए इस इंस्ट्रूमेंट को यूज़ कर सकते हो। गायनी में इसका यही यूज़ है।
कि ये आपको हेल्प करेगा सर्विक्स को होल्ड करने के लिए जो कि सॉफ्ट हो, या फिर कभी-कभी लोकल बायोप्सीज लेने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। ऑब्स्टेट्रिक में एक और यूज़ है कि जब आप सर्वाइकल टेयर रिपेयर करने जा रहे हो तो सर्विक्स को होल्ड करने के लिए और सर्विक्स के प्रॉपर विजुअलाइजेशन के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद दूसरा इंस्ट्रूमेंट आता है, ये है हमारा वल्सलम। आप इसको याद कैसे रखोगे? ये वी शेप स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, इसको आप वी फॉर वल्सलम, तो आप इसको याद रख सकते हो कि दिस इज़ वल्सलम। तो आपको वैसे ही स्टार्ट करना है कि this is a stainless steel instrument which has anterior ends, one joint, two, uh, two shafts, ring, ring handles and lock और रैचेट। फिर आप इसके स्पेसिफिकेशन पे जाओगे तो एंटीरियर एंड पे देखोगे तो एंटीरियर एंड पे इस पे मल्टीपल टूथ लाइक स्ट्रक्चर्स हैं। तो टूथ लाइक स्ट्रक्चर्स जो होगा वो फर्मली किसी चीज़ को होल्ड करने के लिए होगा, ठीक है। तो आप इसका यूज़ कहाँ पे होगा, आप डीएनई कर रहे हो या डीएनसी कर रहे हो तो उस केस में वल्सलम को आप टिप ऊपर रखते हुए फर्म सर्वाइकल लिप को ग्रास्प कर सकते हो, ठीक है। ये हमारा वल्सलम का यूज़ है बेसिकली, ठीक है। दूसरा आपसे पूछा जाएगा कि स्पॉन्ज होल्डर को रिसेंबल करते हुए और कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट आप जानते हो। तो स्पॉन्ज होल्डर जैसा ही एक इंस्ट्रूमेंट होता है केलीज क्लैम्प। केलीज क्लैम्प का क्या यूज़ है कि वो हमारा पोस्टपार्टम फेज में intrauterine contraceptive devices you place करने के लिए होता है। तो आप डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे कि वो स्पॉन्ज होल्डर है या केलीज क्लैम्प है? स्पॉन्ज होल्डर में ये लॉक देख रहे हो, but Kelly's clamp is very similar to it, almost mimicking this instrument completely, but उसमें लॉक नहीं होता है, ठीक है। और लेंथ में थोड़ा सा वो ज़्यादा बड़ा रहता है बिकॉज पोस्टपार्टम में यूट्रस का साइज बड़ा होता है, तो you will need a higher placement of intrauterine contraceptive devices during the postpartum period. तो हम उस केस में केलीज क्लैम्प यूज़ करेंगे। ओके, प्रोसीडिंग फॉरवर्ड, ये हमारा दूसरा इंस्ट्रूमेंट है, दैट इज कॉचर्स क्लैम्प। कॉचर्स क्लैम्प या फिर हम लोग इसको कर्व्ड हीमोस्टेटिक क्लैम्प भी कह सकते हैं या पेडिकल क्लैम्प भी कह सकते हैं। Its name itself signifies what its uses can be. अब आप वैसे इसके पार्ट्स बताओगे, उसके बाद इसके स्पेसिफिकेशन पे जाओगे तो इसका टिप इज कर्व्ड और साथ में जब आप टिप देखोगे तो इसमें देखो कि एक सिंगल हुक लाइक स्ट्रक्चर है और दूसरे तरफ ग्रूव है जिसमें ये हुक अच्छे से लॉक हो जाता है। This is the hook like structure, hook like structure है और ग्रूव है जिसमें ये हुक अच्छे से लॉक हो जाता है। ओके, आप इसको कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हो? सबसे पहले तो केलीज क्लैम्प जो है इसका एक बहुत स्पेसिफिक यूज़ है for the artificial rupture of membrane. तो when will you do artificial rupture of membrane? Artificial rupture of membrane हम लोग बेसिकली करते हैं इंडक्शन ऑफ लेबर के केसेस में।
दूसरा आप कहाँ यूज़ कर सकते हो, इसको एज अ कॉर्ड क्लैम्प भी यूज़ कर सकते हो। मैंने इसका और क्या नाम बताया, पेडिकल क्लैम्प। तो जब भी आप कोई इंट्रा एब्डोमिनल सर्जरी कर रहे हो तो उसमें पेडिकल्स को होल्ड करने के लिए, पेडिकल्स को होल्ड करके ग्रिप करने के लिए आप इस क्लैम्प को यूज़ कर सकते हो। और मैंने क्या नाम बताया, हीमोस्टेटिक क्लैम्प। तो ये हमारा हिस्टेरेक्टमी के केसेस में वेरियस लिगामेंट्स और वेसल्स को होल्ड करने के लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं हीमोस्टेसिस सिक्योर करने के लिए। तो ये हमारा यूजेस ऑफ कॉचर्स क्लैम्प हो गया। अभी आप दो different instrument yet very similar ये आप देख रहे होगे। आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, इस इंस्ट्रूमेंट्स का नाम क्या है, लेट्स बिगिन। ये जो आप इंस्ट्रूमेंट देख रहे हो, इस इंस्ट्रूमेंट के कंपैरिजन में इसके एंड्स जो हैं दोनों बहुत बड़े हैं और आप क्लियरली देख सकते हो कि इसके एंड्स पे ट्रांसवर्स सेरेशंस है। और डिफरेंसेस क्या है, ये जो दूसरा इंस्ट्रूमेंट है इसके बॉडी पे सेरेशंस है बट इसके एंड्स पे कोई सेरेशंस नहीं है और एंड्स बहुत ही पतले हैं। साथ में when you will take this instrument in a hand and when you will feel the ends of this instrument, तो you can feel that one end is blunt and the other end is थोड़ा सा शार्प। तो अब इनके नाम क्या है, this is your anterior vaginal wall retractor. What is it? This is anterior vaginal wall retractor, this instrument. आप जैसे वजाइना में पोस्टीरियर वैजिनल वॉल से इसको रिट्रैक्ट किया और एंटीरियर वैजिनल वॉल से, एंटीरियर वैजिनल वॉल रिट्रैक्टर की हेल्प से इसको आप एंटीरियर वैजिनल वॉल को रिट्रैक्ट करोगे ताकि you can get a proper visualization of cervix. तो हम इसे किस किस केसेस में यूज़ करेंगे, जब भी हमारा anterior vaginal wall sag down होगा या फिर सिस्टोसील प्रेजेंट होगा पेशेंट को, तो उस केस में आप यूज़ कर सकते हो। दूसरा, ये सेरेशंस जो हैं ये अच्छे से टिश्यूज़ को पुश, पुश बैक करते हैं। जब आप उसको पुश बैक करने की कोशिश करो तो अच्छे से पुश बैक करते हैं, ठीक है। दूसरा, आप इसको डीएनई में भी यूज़ कर सकते हो, डीएनसी में भी यूज़ कर सकते हो एंटीरियर वैजिनल वॉल रिट्रैक्टर को। और जब आपके पास ये इंस्ट्रूमेंट नहीं अवेलेबल है तो आप इस इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से यूट्राइन क्यूरेटाज भी परफॉर्म कर सकते हो, but it is very less likely that we do it. अब ये हमारा क्या इंस्ट्रूमेंट है, this is uterine curette. Uterine curette. अब आप देखोगे इसमें एक एंड इसका शार्प है, दूसरा एंड ब्लंट है, यहाँ पे सेरेशंस प्रेजेंट है। तो this serrations, this serrations help us to firmly grip the instrument. ये इंस्ट्रूमेंट को टाइटली पकड़ने के लिए होता है। और ब्लंट एंड और शार्प एंड, नाम ही है इसका यूट्राइन क्यूरेट, तो we will perform curettage of the endometrial cavity with the help of this instrument. और आप कहाँ यूज़ कर सकते हो, जैसे कि यूट्रस है, आपने ये हमारा सर्वाइकल ओपनिंग है, आपने ये इंस्ट्रूमेंट डाला, पहले तो हम इसे क्यूरेटाज कर पाएंगे, ठीक है, सारे वॉल्स ऑफ यूट्रस का हम क्यूरेटाज कर पाएंगे। दूसरा क्या है, हमारा क्यूरेटाज कब करना चाहेंगे, एक तो डीएनसी के केसेस में या डीएनई के केसेस में, या फिर आपको एंडोमेट्रियल सैम्पलिंग चाहिए उस केसेस में आप कर सकते हो, या फिर अगर आईयूसीडी है और आपको यहाँ पे अगर हमारा कॉपर टी प्लेस्ड है and you have to confirm the presence of copper T inside the uterus, तो we can use this instrument also sometimes, but better for that purpose is uterine sound. ठीक है, इसमें ब्लंट एंड जो है, blunt end, with the blunt end we will try to avoid injury to uterus. तो ये हम लोग प्रेग्नेंट यूट्रस के, अ, वक्त करेंगे, क्योंकि at that time the uterus is very soft and there are chances of, uh, perforation to uterus. तो उस केस में हम ब्लंट एंड यूज़ करेंगे और शार्प एंड आप यूज़ करोगे, अ, पैरस यूट्रस के केस में, जिसमें यूट्राइन वॉल विल बी थोड़ा सा फर्म, तो there is less likely chances of perforating the uterus while performing the procedure. Moving on to the next instrument, we have this instrument that is known as uterine sound, very peculiar in its appearance. इसमें हमारा ये जो साउंड होता है, इसका एक एंटीरियर एंड होता है, एक शाफ्ट होता है या हैंडल होता है। ठीक है, इसके टिप को हम लोग एक स्पेसिफिक नाम देते हैं, olive tip. It is called as olive tip. और ये बहुत ही ब्लंट है, बहुत ही स्मूथ है। क्यों? क्योंकि ये हमारा परफोरेशन प्रिवेंट करने के लिए होता है। With the help of this tip we try not to perforate the uterus. ठीक है, ये एंगुलेटेड है और आप देखोगे इस पे वेरियस ट्रांसवर्स मार्किंग्स है। ये मार्किंग्स डिनोट करता है length of uterus. Giving you a closure view, you can see there are various markings. This is 9, this is 8, this is 7, 6 and so on. तो what are its uses? ठीक है, आप कहाँ कहाँ यूज़ करोगे। पहला आप देख रहे हो एंगुलेशन क्यों है, जैसे दिस इज़ योर यूट्रस और this is your uterine cavity, और आप पेन होल्डिंग फैशन में, in pen holding fashion you introduce this instrument. तो अगर मान लेते हैं यूट्रस हमारा रेट्रोवर्टेड है तो ये हमारा ईजिली इस डायरेक्शन में फिट होगा। अगर यूट्रस एंटीवर्टेड है तो हम जब इसको ऐसे इंसर्ट करेंगे तो we will feel a bit of obstruction और हिंड्रेंस। तो हम इस इंस्ट्रूमेंट को ऐसे मूव करेंगे और ये ईजिली फिट हो जाएगा। तो ये हमें बताएगा कि यूट्रस एंटीवर्टेड है और रेट्रोवर्टेड है। दूसरा, आप इससे लेंथ ऑफ यूट्रोसर्वाइकल कैनाल मेजर कर सकते हो। ठीक है, ये ग्रेजुएटेड मार्किंग्स है, तो कितने अंदर तक वो जा रहा है। जैसे this is your uterus and this is your cervix, it has gone up to this marking, तो this is your length of uterocervical canal. Fine.
दूसरा, बहुत बार क्या होता है कि एक्सटर्नल ऑस में ये जा रहा है, इंटरनल ऑस हमारा क्लोज्ड है, तो it acts as first dilator of os, it acts as first dilator of os, okay, क्योंकि ये बहुत ही पतला है, मतलब जो हम डायलेटर्स यूज़ करते हैं for dilatation, serial dilatation of cervix, उसमें सबसे कम ग्रेजुएशन इसी इंस्ट्रूमेंट की है, तो it acts as the first dilator of os. दूसरा, it is used to confirm the IUCD placement inside the uterus, okay, IUCD placement inside the uterus. और आप कहाँ यूज़ करोगे? It helps us to differentiate whether it is a polyp और फाइब्रॉइड इन गायनोकोलॉजिकल केसेस। जैसे हम कंसिडर करते हैं कि दिस इज़ आर यूट्रस और यहाँ पे एक बड़ा सा फाइब्रॉइड है, okay, this is your big fibroid. तो जब आप साउंड इंट्रोड्यूस करोगे तो आप यहाँ तक तो जा पाओगे, यहाँ तक तो जा पाओगे, बट बेस ऑफ मास भी नहीं रीच कर पाओगे। But when you have a pedunculated polyp which is hanging somewhat like this, तो आप आराम से मतलब मास के चारों तरफ जा पाओगे इस साउंड के हेल्प से। तो it helps in differentiating between a fibroid and a polyp. Okay, now this is your dilator which is double ended and this is Hegar's dilator, ठीक है। और अगर ये सिंगल एंडेड होता है तो उसका एम्बलर्स डायलेटर नाम होता है और हॉकिंस डायलेटर नाम होता है। ये भी हमारा ग्रेजुएटेड है, you can see a number on its handle. Okay, we introduce this also in a pen holding fashion, ठीक है। और it helps in serial dilatation of cervix. जैसे अभी हमारा ऑस क्लोज्ड है तो आपने इस साइज़ का डायलेटर डाला तो ऑस इतना बड़ा हुआ, फिर इसे बड़ा साइज़ डाला तो इतना बड़ा हुआ, फिर इसे बड़ा साइज़ डाला तो इतना बड़ा हुआ। तो it helps in serial dilatation of cervix, ठीक है, ताकि हम कोई भी इंट्रा यूट्राइन प्रोसीजर परफॉर्म कर पाएँ, जैसे डीएनसी हो गया या डीएनई हो गया, ठीक है। तो हम इससे हम ये चीज़ कर सकते हैं, हेगार्स डायलेटर के हेल्प से कर सकते हैं। फिर this is your Babcock's forceps, आप देख सकते हो इसका एंड एट्रोमेटिक है, ठीक है, और ये आराम से ल्यूमिनल स्ट्रक्चर्स को कैच होल्ड कर सकता है। तो हम इसको कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं? अपेंडिक्स पकड़ने में यूज़ कर सकते हैं ड्यूरिंग अपेंडिसेक्टमी सर्जरी, और we can grasp hold of fallopian tube, ठीक है, या फिर हम लोग कोई वेसल्स फॉर लाइगेशन, या फिर हम कोई पेडिकल्स भी इससे होल्ड कर सकते हैं। And since it is atraumatic तो वेसल्स को होल्ड करने के लिए it is highly preferable. Okay, now this is your Allis tissue holding forceps, ठीक है। आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे एलिस को, ठीक है। ये हमारा बहुत सारे लेंस में आता है, short, short forceps, long forceps, और इसके एंड पे मल्टीपल टूथ हेड होते हैं, मल्टीपल टूथ एंड होते हैं, ठीक है। You can see multiple tooth at its end. तो ये हमारा किसी भी स्ट्रक्चर को फर्मली ग्रास्प करने के लिए होगा, है ना। तो हम इसको कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं? अगर हम कोई भी सर्जिकल स्टेप स्टार्ट करें, सर्जिकल प्रोसीजर के स्टेप्स का डिस्कशन करें तो उसमें आप सबसे पहले स्किन इंसिजन देते हो, उसके बाद सबक्यूटनस फैट में जाते हो, फिर रेक्टस काटते हो, तो रेक्टल मार्जिन को होल्ड करने के लिए यूज़ हो सकता है। It can use it can be use to grasp hold of peritoneum, either visceral और पैराइटल पेरिटोनियम। फिर अगर हम सजेरियन की ही बात कर लें तो उस केस में यूट्राइन मार्जिन्स को होल्ड करने के लिए होता है, यूट्राइन एंगल को होल्ड करने के लिए यूज़ हो सकता है, ठीक है। तो it is use to grasp hold of any tough structure and its tooth prevent the slippage of structure from it, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंट होता है इसी की तरह, not with that curved anterior end, straight होता है और कभी कभी स्लाइटली कर्व्ड हो सकता है but not this much of curve, तो उसे हम एलिस टिश्यू होल्डिंग फोर्सेप्स कहते हैं, ठीक है। वो हमारा पेडिकल होल्ड करने के लिए होता है, स्ट्रक्चर्स, सॉफ्ट स्ट्रक्चर्स होल्ड करने के लिए होता है। तो it has a diverse use in any kind of surgery. Now moving further, ये हमारा है retractor and more specifically Doyen's retractor है। ये हमारा जब भी हम कोई एब्डोमिनल सर्जरी करते हैं तो एब्डोमिनल वॉल और साथ में ब्लैडर को रिट्रैक्ट करने के लिए होता है। ये कंकेविटी इसमें दी होती है कि ये ब्लैडर डोम पे आराम से फिट हो जाता है and prevents any kind of trauma to bladder base. तो ये हमारा हो गया डॉयंस रिट्रैक्टर। आपसे दूसरे तरह के रिट्रैक्टर्स भी पूछे जा सकते हैं सर्जरी Viva में, जैसे Czerny's retractor, Landon's retractor, Morris retractor, Deaver's retractor. तो you will have to go through it for that. Next instrument is your needle holder. अगर हम देखें तो इसके एंटीरियर टिप बहुत ही छोटा है और इसके शाफ्ट बहुत ही बड़ा है। अगर I show you a more closer view of its anterior end for its specification, तो आप देख सकते हो कि इसके एंटीरियर एंड पे बहुत सारे ओब्लीक सेरेशंस है और साथ में एक लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव है। तो ये हमारा नीडल को होल्ड करने के लिए होता है when you have to suture any any part. तो ये नीडल को पोस्टीरियर वन थर्ड और एंटीरियर टू थर्ड के जंक्शन पे होल्ड करने के लिए होता है। And these longitudinal groove as well as oblique groove, it provide a very firm grip that prevents the slippage of that needle, ठीक है। और इसमें एक लॉक है तो you can firmly hold the needle, you can firmly hold the needle and prevent its slippage. ये आप देख सकोगे इसका एंटीरियर एंड जो है वो फैन और ट्रायंगल शेप्ड है। तो नीडलेस टू से कि ये एक वाइडर एरिया को ग्रास्प करने के लिए होगा, साथ में इसमें बहुत सारे ट्रांसवर्स सेरेशन है, तो it provides a firm grasping, okay. तो ये ग्रीन आर्मिटेज हम लोग कहाँ यूज़ कर सकते हैं? ये सिजेरियन में यूज़ होता है यूट्राइन मार्जिन्स को होल्ड करने के लिए और साथ में यूट्राइन एंगल को होल्ड करने के लिए।
To secure haemostasis. Now come to this, this is your episiotomy scissor. ठीक है, आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे एपिजियोटमी सीजर को? इसमें एक एंगुलेशन है, साथ में इसके दो ब्लेड्स हैं। एक आप बोलोगे कि एक रेक्टेंगुलर ब्लेड है और एक ट्रायंगुलर ब्लेड है, और ये रेक्टेंगुलर ब्लेड जो है वो ब्लंट है और ट्रायंगुलर ब्लेड जो है वो शार्प है। ठीक है, साथ में इसमें कोई लॉक नहीं है, ये हम एपिजियोटमी देने के लिए होल्ड करते हैं and we hold it like this. ठीक है, तो जब भी हम एपिजियोटमी देते हैं तो ब्लंट एंड जो होता है वो हमारा वजाइना के अंदर होता है और ये हमारा बाहर की तरफ होता है। तो sharp end is on the perineal skin and this blunt end is inside your vagina. और जैसे ये हमारा अंदर यहाँ हेड है and this is your perineal skin and you have to give a episiotomy, तो आपका ब्लंट एंड अंदर जाएगा। ठीक है, ब्लंट एंड, ब्लंट एंड अंदर जाएगा और शार्प एंड बाहर रहेगा, और हेड और पेरिनियल स्किन के बीच में आप ड्यूरिंग क्राउनिंग एपिजियोटमी दोगे। ठीक है, ड्यूरिंग क्राउनिंग आप क्या करोगे, एपिजियोटमी दोगे। कितने एंगल पे देते हैं, जैसे this is our anus, this is our anus, this is your introitus. ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि दिस इज योर फॉर्शेट, तो फॉर्शेट से 60 डिग्रीज के एंगल पे देते हैं, 60 डिग्रीज के एंगल पे देते हैं, this is your 60 degrees angle, और एनस से थ्री टू फोर सेंटीमीटर्स के डिस्टेंस पे देते हैं to prevent any kind of injury to the anal sphincters. ठीक है, अब आप this is very important and very basic instrument which you have to go thoroughly before going for your vivas. इससे आपसे रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि व्हाट इज एपिजियोटमी। तो episiotomy is a surgically planned incision which is given in the maternal perineum during the second stage of labour to facilitate delivery. ठीक है, क्या ये हर पेशेंट्स में करना चाहिए? नहीं, हर पेशेंट्स में it is not mandatory to do an episiotomy. तो किस किस पेशेंट्स में करना चाहिए? Primi patients with rigid perineum, जिसमें आपको लग सकता है कि पेरिनियल मसल्स इतने टॉट है कि वो सॉर्ट ऑफ हिंड्रेंस प्रोवाइड कर सकता है ड्यूरिंग डिलीवरी, या फिर मदर को कोई रिस्क हो, जैसे when we want to cut short the second stage of labour, जैसे हार्ट डिजीज़ की पेशेंट हो, और we want to facilitate the delivery like in like in pre eclampsia patients, और जब आप चाह रहे हो कि डिलीवरी जल्दी हो जाए because of fetal complications like fetal asphyxia और प्रीटर्म पेशेंट्स, um, या फिर फीटल हाइपोक्सिया है या फीटल डिस्ट्रेस है, उस केस में आप एपिजियोटमी देना प्रेफर करोगे। तो you have to thoroughly go through an indication list of episiotomy. ठीक है, फिर आपसे पूछा जाएगा कि कौन कौन से स्ट्रक्चर्स कट होते हैं एपिजियोटमी में। ठीक है, उसके बाद टाइप्स ऑफ एपिजियोटमी क्या है, ठीक है, कहाँ हम एपिजियोटमीज देते हैं, and what are the Complications of giving an episiotomy and what are the advantages of giving an episiotomy. तो you have to grow briefly कि आपको क्या-क्या प्रिपेयर करके जाना है इस टॉपिक से related. Now we have two different kind of forceps. One is plain forceps, one is tooth forceps. You can appreciate the tooth at the anterior end. This is your tooth forceps. तो प्लेन फोर्सेप्स जो है ऑब्वियसली सॉफ्ट और डेलिकेट स्ट्रक्चर्स को होल्ड करने के लिए यूज होगा, because tooth can cause some sort of trauma, और टूथ जो है वो हमारा, हमारा फर्म ग्रास्प करने के लिए होगा फॉर टफ स्ट्रक्चर्स और पेडिकल्स और ligaments. Fine. Now these are three more kind of scissors that I would like to discuss with you. Now we have these two are suture cutting scissors. This and this are suture cutting scissors, and this is your fine scissor. अब ये आप देख रहे हो कि ये शाफ्ट है और ये एंटीरियर एंड है, और ये शाफ्ट है और ये एंटीरियर एंड है इस इंस्ट्रूमेंट का। तो anterior end is to shaft, इसका रेशियो जितना ज़्यादा होगा वो इंस्ट्रूमेंट उतना ही प्रिसाइज होगा and it will be called the finer one. So आप देख सकते हो कि इस इंस्ट्रूमेंट के कंपैरिजन में इस सिजर का anterior end is to shaft का रेशियो ज़्यादा है, तो this is your fine scissors and it is use for more precise cutting of structures, and this is your suture cutting scissors. So I'll like to wrap up my discussion about some of the important instruments. Thank you.